ज़्यादातर लोग bhutta खाते समय उसके छिलकों के साथ साथ उसके बालों को भी फेंक देते हैं,
जिसको हम corn silk भी कहते हैं।
क्योंकि ज़्यादातर लोगों को corn silk के nutrition value के बारे में नहीं पता। तो हेलो फ्रेंड्स,
आज इस वीडियो में मैं आपको भुट्टे के ऊपर जो बाल होते हैं, जिन्हें हम corn silk कहते हैं, उनके बारे में बताऊंगी। Corn silk को फ्रेश या सुखाकर यूज़ कर सकते हैं। यूज़ करने का तरीका है कि हमें इसकी चाय बनानी होगी। ये चाय आपको बहुत सारे हेल्थ benefits देगी। ये टी कैसे बनानी है ये हम वीडियो में बताएंगे। इस टी को पीने से जॉइंट पेन में रिलीफ मिलता है और जिनका यूरिक एसिड बढ़ गया हो उनको भी आराम मिलता है। ये किडनी को healthy बनाता है और डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रॉन्ग और healthy बनाता है। ये स्किन के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है क्योंकि इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ होती है। पहले आप एक कप पानी लें और उसे एक पैन में डालें और फिर उसे बॉईल होने के लिए रख दें। फिर आप उसमें कुछ corn silk डालें और उसे दो से पाँच मिनट के लिए बॉईल करें। ये टी हमारी बॉडी को
डिटॉक्सीफाई करता है कि हमारे शरीर में सॉल्ट की मात्रा अधिक हो गई है
तो यह यूरिन के माध्यम से बाहर निकालता है। ये टी इंसुलिन के लेवल को मेंटेन करती है, साथ ही साथ वेट लॉस में भी हेल्प करती है और कैलोरीज कम करती है। बॉईल होने के बाद आप उसको एक प्लेट से कवर कर दें। अब आप पैन के ऊपर से प्लेट हटा सकते हैं। आप गरम-गरम पीना चाहे तो गरम पिए या फिर गुनगुना करके भी पी सकते हैं। तो अब ये तैयार हो गई है हमारी corn silk tea. इसको आप yellow tea भी बुला सकते हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि इसका टेस्ट कैसा होगा, तो बता दूं इसका टेस्ट आपको एकदम भुट्टे का टेस्ट जैसा लगेगा, तो चिंता करने की कोई बात नहीं है। तो नेक्स्ट टाइम भुट्टे के बालों को ना फेंके और इस तरह उनकी टी बना लें। Thank you for watching my video. Bye bye.